आज हम आये हैं मद्यप्रदेश के एक छोटे से गाउ में यहां का खाना ट्राइ करने ताजी सबसियां, सिंपल रेसिपीज और बहुत बहुत टेस्टी खाना यही पर खेतों से हम सबसी तोड़ेंगे और उसी का खाना बनेंगा टमाटर, पैंगन और मूली बस यही चाहिए आज हमें अपने खाने के लिए सबसे पहले बर रहा है मूली और टमाटर का सलाथ जिसमें हम डालेंगे थोड़ा सा धनिया अब बारी है धनिया की चटनिगी जिसमें चाहिए धनिया, मिर्ची, थोड़ा सा अध्रक, थोड़ा सा नमक और लेसन सिल्बर टेपर हाथ से पिसी चटनी का स्वाध ही अलग होता है अब बारी है थोड़ा से टमाटर की तो लीजिए सलाग और जटनी तयार अब बारी है गेल हुपीस में की रोटी के लिए आटा भी तो फ्रेश चाहिए चलिए अब बनाते हैं छाच वो भी बेकोई बेसी तरीके से इस चाच में डलेगा नमक, जीरा और थोड़े से धनीय की चटनी अब बारी है सबजी की यह है चूले में भूने हुए बैंगन और टमाटर जिससे अब हम भरता बनाएंगे इसमें चोंक लगेगा सिर्फ लस्टन का और ऊपर से दलेंगे कच्चा प्यास और थोड़ा सा धनिया इससी होिए काथ fancy थृटन cosश्तायग छूद स्वय होगे ज़े गहती है कता старए बन्हें समय होगें नमक, इंभर ग्यक्षी होगे अजले tasty क्षैब होगे प्लाजया, जोगे कip साली होगे ओ। रम में सबकते पूज होगे यहागे कि कि अज़ को दखेण दखेड़ कि ऐख लेखे़। कि अब करें दो पका कि वूग कर दोढ़ा है कि अबड़ा डु़ चाल chyba द harणा पके हम भीक करेंदा कर बंदा नंदाए हैं कर दो कर दो कर दो कि बंदाना ने लिगा हैं तो लीजिए आज का खाना तयार है